हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। Welcome back to my channel. So guys, स्वागत है आपका हमारी एक और अमेजिंग वीडियो में। तो गाइस, आज की इस वाली वीडियो में मैं आपको फिर से एक और माइनक्राफ्ट की 1.20 वर्जन की एक बेस्ट सीड देने वाला हूँ। एंड गाइस, ये सीड काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, इसमें आपको बहुत अच्छी खासी लूट मिल जाएगी। एंड गाइस, ऐसी सीड्स के ऊपर मैंने पहले भी काफ़ी सारे वीडियोस बनाई है, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। मेरे आई बटन में वो सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, या फिर मेरे चैनल पर जाकर आप वो वीडियोस देख सकते हैं। एंड गाइस, इस सीड में भी आपको काफ़ी अमेजिंग लूट मिलेगी। एंड इस सीड को करेंगे हम पूरे तरीके से एक्सप्लोर, तो आप मेरे साथ बने रहिएगा। जिस किसी ने भी हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर देना। गाइस, आप भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कि मेरे को किस टाइप की सीड्स के ऊपर वीडियोज़ बनानी चाहिए। मुझे आप कमेंट में बता दीजिएगा, मैं उसी सीड्स के ऊपर वीडियोज़ लाऊंगा। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, जैसे आप इस वाली सीड से अपने वर्ल्ड को क्रिएट करेंगे तो आप कुछ इस जगह पर स्पॉन हो जाएंगे। एंड गाइस, ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि इसके बिल्कुल सामने ही आपको एक शिपरैक मिल जाएगी, वो भी सैंड के ऊपर, मतलब पानी से ऊपर आपको शिपरैक मिल जाएगी। एंड स्पॉन पॉइंट के बिल्कुल सामने कुछ इन कोऑर्डिनेट्स पर आपको एक चेस्ट मिल जाएगी, इसमें आपको एक डायमंड मिल जाएगा। इन कोऑर्डिनेट्स पर आपको सेकंड चेस्ट मिल जाएगी एंड इस चेस्ट में आपको आर्मर मिल जाएंगे। एंड इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें थर्ड चेस्ट मिल जाएगी एंड इस चेस्ट में हमें एक डायमंड मिल जाएगा, कुछ आर्मर एंड आयरन मिल जाएंगे। ये हमारी फोर्थ चेस्ट है एंड इस चेस्ट में हमें कुछ आयरन के आर्मर्स एंड कुछ आयरन मिल जाएंगे एंड कुछ पोशन भी मिल जाएंगे। इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें हमारी फिफ्थ चेस्ट मिल जाएगी एंड इस चेस्ट में हमें कुछ आयरन के आर्मर्स एंड एक पोशन मिल जाएगा। इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें हमारी सिक्स्थ चेस्ट मिल जाएगी एंड इस वाली चेस्ट में हमें एक पोशन मिल जाएगा। इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें हमारी सेवन्थ चेस्ट मिल जाएगी एंड इस चेस्ट में हमें एक डायमंड मिल जाएगा, कुछ आयरन आर्मर्स एंड कुछ आयरन मिल जाएंगे। इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें हमारी एट्थ चेस्ट मिल जाएगी एंड इस वाली चेस्ट में भी हमें एक डायमंड एंड कुछ आयरन के आर्मर्स मिल जाएंगे। इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें एक ज़ॉम्बी स्पॉनर मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं नीचे। हम नीचे आ गए एंड यहाँ पर हमें एक चेस्ट मिल जाएगी। इस वाली चेस्ट में हमें एक नेम टैग एंड कुछ आयरन मिल जाएंगे। इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें एक दूसरा ज़ॉम्बी स्पॉनर मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं नीचे। सो गाइस, हम नीचे आ चुके हैं एंड यहाँ पर हमें दो दो चेस्ट मिल जाएंगी। इस वाली चेस्ट में हमें एक गोल्डन एप्पल एंड कुछ आयरन्स मिल जाएंगे एंड इसमें हमें एक गोल्डन हॉर्स आर्मर मिल जाएगा, एक नेम टैग मिल जाएगा। एंड गाइस, इन कोऑर्डिनेट्स पर एक नेदर पोर्टल बनाकर आपको उसके अंदर चले जाना है। सो गाइस, नेदर में आप कुछ इस जगह पर स्पॉन हो जाएंगे। एंड गाइस, इन कोऑर्डिनेट्स का यूज़ कर कर आप एक नेदर मेंशन में स्पॉन हो जाएंगे। एंड गाइस, ये नेदर मेंशन काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, आप देख सकते हैं। एंड गाइस, इस नेदर मेंशन में आपको काफ़ी सारी चेस्ट मिलेंगी, उन सारी चेस्ट को आप लूट सकते हैं, उसमें काफ़ी अमेजिंग अमेजिंग आपको लूट्स मिलेगी। एंड गाइज, इन कोऑर्डिनेट्स का यूज़ कर कर आप एक नेदर फोर्ट्रेस में स्पॉन हो जाएंगे। एंड गाइज, ये फोर्ट्रेस बहुत ज़्यादा बड़ी है एंड इसमें आपको काफ़ी सारे ब्लेज स्पॉनर्स भी मिल जाएंगे। मैं आपको चल के दिखा देता हूँ गाइज, ये एक इस साइड पर आपको एक ब्लेज स्पॉनर मिल जाएगा गाइज। एंड ये फोर्ट्रेस बहुत ज़्यादा बड़ी है, इसमें भी आपको काफ़ी सारी चेस्ट मिल जाएंगी जिन्हें आप लूट के अच्छी खासी लूट कलेक्ट कर सकते हैं। एंड गाइज, इन कोऑर्डिनेट्स पर आपको एक और विलेज मिल जाएगा एंड ये विलेज काफ़ी ज़्यादा बड़ा विलेज है, आप इसको भी चेक कर सकते हैं। इसमें भी आपको अच्छी खासी लूट मिल जाएगी। एंड गाइज, विलेज के बिल्कुल पड़ोस में ही कुछ इन कोऑर्डिनेट्स पर हमें एक स्ट्रॉन्ग होल्ड में स्पॉन हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं।
सो हम आ गए हैं स्ट्रॉन्ग होल्ड में एंड गाइस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बिल्कुल बगल में ही आपको कुछ इस डायरेक्शन में होल करके चले जाना है एंड आप डायरेक्ट एक लाइब्रेरी में पहुंच जाएंगे, देख सकते हैं। इसकी पहली चेस्ट में कुछ बुक्स एंड पेपर्स मिल जाएंगे एंड दूसरी चेस्ट में हमें एक एन्चांटेड बुक मिल जाएगी। सो यही था आज की हमारी इस वाली सीड में। आई होप आपको हमारी ये वाली सीड पसंद आई होगी। सीड पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना एंड जो भी चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपको आज की वाली सीड कैसी लगी एंड मुझे ये भी कमेंट करके बताना कि मुझे आगे की सीड के ऊपर वीडियो बनानी चाहिए। तो चलिए गाइज़, मैं मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।